नमस्कार आदाब जस्त्रियकाल जय भोले मैं दैवत पंडिया आपका दोस्त एंड ट्रैक टॉक बाइट्रिल ब्लेजस का होस्ट आज हम लोग बात करने वाले है एक ऐसे विलिज के बारे में जहां तक पहुँचने के लिए ना कोई रास्ता है ना कोई एरपोर्ट है और ना कोई जल मारके तो कैसे पहुचा जा सकता है मैं बात कर रहा हूँ लदाग रीजिन के अंदर आए हुए जान्सकार विडिज के बारे में अब सभी लोगों ने चादर ट्रैक का नाम तो सुनाई हो गए इसके अंदर धेर सारा एडवेंचर है वहां पर आप लोगों कई सारा लोकल लोग मिलेंगे क्योंकि अभी वह लोग जो है वह अपने गाउं से ले आने के लिए एक यही रास्ता है जिसका यूज करते हैं क्योंकि दूसरा जो रास्ता है वो कारगेद वारगेद होते हुए जाता है और वो जो है वो तकरीबंद आपको 12 से 13 घंटे ले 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 गाए और 465 किलोमेटर बायर रोड का वो रास्ता है जो कि बहुत लंबा हो जाता है इसे के लिए जितने भी लोकल लोग है वो इसी रास्ते का यूज करते हैं हमने सोचा कि हम भी क्यूं ना करें चलो एक बार जांसकार जाके आते हैं एक बार चादे ट्रेक चलते हैं आठ तारिक और सुबह की पहरे किरन अब होने वारी है इसके साथ-साथ ही मैंने संस्क्रिन वगरा सब खुद लगा लिया है और मेरे साथ-साथ समिध भाई भी जो है वो रड़ी हो चुके है हम लोग अभी फिलहाद है अँँआ डैली की कोई होटल के अंदर है और एरफोर्ट से बहुत नस्दीक है और यहां से अभी सीधा निकल रहे चलो अब जो है वो सीधे फ्लाइट कैच कर गए है उसके बाद दमाल करते हैं हुआ है कर दो प्रप्रा करते है प्रॉआ नहीं भार्व प्रॉआ जाड़े साथ की हमारी फ्लाइट अल्मोस साड़े ग्यारा बज़े जो है वो टेक आफ कर रही है मौसम ही इतना खतरनाक है क्या क्या देखना अजया आए फाइनली हम लोग बहुत चुके है मता नहीं बाहर कितनी थंड है की नहीं है लेकिन एक्साइटमेंट का कोच एकाना है मैं अभी आपको प्रॉपर तरीके जाएटन नहीं कर पाऊंगा यह कि कि मैं अभी जो है वह हुआ है विए जो है तो यहां बहुत सिर्फ वोजब लोग या थे तो तो तोड़ासा आफ ऐसा हो तो मुझे भी इस आप से भीयो करना बड़े मैं अभी आपको सारे हिल स्टेशन की सबसे फेमस जगे क्यों कि मौल रोड़ कि पीछे कोई भी नहीं है यही तो है विंटर के मज़े है अ कि सुबह के बद गया है तकरिबन ग्यारा और आज हम लोग यहां पे आए हबनामारी के टेस्ट करवा है जो है कि पताने किन किन लोगों का होगा कि किस के लोगों का नहीं होगा बहुत सारे लोग जो है यहां पर इस ही टेंशन में है कि अगर नहीं हुआ तो क्या करेंगे? और शाली बूतनी की इस बार की जो फीज है वो बहुत ही ज्यादा बढ़ गी है तक्रियमन हो गया इंचरंज के साथ 9200 रुपे तीन सो तीस तो अभी हुआ यू है कि और किसी के पास जैरोक्स बैरोक्स कुछ भी नहीं है मद्रिशन करें है कि दो अधिया सब एक राइं करें हैं है मैदिकर टेस्ट के साथ यह सब दी करवाना पड़ता है कि पूर ना एक एम एक एक रिए आदि अग्यार्यां को डाल दीशन को निल चुकिए अब शीद है हाँ 90% oxygen तेरा किरा गड़िया बढ़िया अबना 98 अभी अपने बॉटल के अंदर oxygen बरेंगी तो चलो निलते है फिर सीधा ट्रेक कर अपर मौसम है उस हिसाब से यही लग रहा है कि आथ जो बहंकर वाला स्नुफॉल होने वाला है पता नहीं हम तो ऐसे भी ट्रेक करने जा रहे हैं जो कुछ भी आएगा अच्छा ही कुछ लेकर आएगा अब ही तो चादर शुरू ही की थी यह देखो है रिकार सी चीज़ आना शुरू है एक तो उपर से स्नुफॉल हो रहे है नीचे से पानी नीचे से पानी और दोनू साइट में पतरी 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 हाँ और हमारे जो ट्रेंड से वो देखो बेलकुल मेडिगर केम्प के बाजुमें है अशा आचो हो हुआ क्या है क्या है आज का दिन जो है सुवे साड़े ग्यारा बजे शुरू हुआ हम लोग जो लह लह विला से निकले और यह हम लोग जो निकले और यहां पर पहुंचने के बाद पता चला कि आदेर रास्ते तक तो सला गाडिया जाती है तो पता नहीं लोग खुश हुए कि नहीं लेकिन मैं तो बड़ा दुखी हुआ क्योंकि वो जो वाला पैच था उसको करने का मजा ही अलग होता पहले दिन जो हुआ हो अटलिस दस से बारा किलोमेटर चल लेते हैं बड़ा मजाद है बट नहीं हुआ तो कोई अफसौस भी नहीं है क्योंकि चादर जो है वो इतनी फर्म भी नहीं थी अब बात आती है कि पहला कदम कैसा लगए तो जैसे ही हमने पहला कदम चादर के उपर रखा चलेगा कर दो बन अरे कोई नहीं है तरही जैसे कदम रखा ऐसा लगा कि यार क्या जबर ज़सते जो क्रिस्टल तूटने की आवाज थी या फिर यह जो थकान है यह सब क्या हुआ है सुबह के बच गया नो और मैं निकल पड़ा हूँ अपनी मंजर किया वैसे ही जासे हरोज निकलता हूँ कुछ नह करने कुछ साओती जासे हैं दो जासे जासे हुआ है वीच रास्ते के अंदर हमें कुछ ऐसी चीज मिली है छोड़ो ना क्या डिस्क्रिप्शन दिखाई देता हम आपको शिवलिंग जासा लग रहा है अंदर से पानी आ रहा है यह देखो और यह देखो यह देखो नजारा तो ही है लेकिन हाँ यह बहुत है रिस्की है अगर यह तूटा ना तो फिर यहाँ से सीधा वह एक नदी जाती है उस में निकलूंगा तब तक मैं मर गया हूंगा आइस हम तीनों ही थे जो ऐसे जूतों के अंदर ट्रैक कर रहे हैं अब आगे जाके बता चला कि वूतनी का पानी है अब सारे लोग अपने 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 गम्शूस निकाले देखते क्या होगा एक इसको तो हमने पार कर लिया बटी तो बटी है सहाब लेकिन कैमरे के सामने थोड़ी ना दिखाएंगी बटी हुआ के से अबादएंट ईया यँ़ जबादाएंगी आएंगी आएंगी अबस्ट वह आएंगी अबस्ट झाल झाल 11.5 km चल चुके, ढेर सारी चीज देख चुके, अब एक ये चीज का इंतजार था, कि भाई, कैम साइट कव आएगी, क्योंकि अभी जो हवा है, तो बहुत एक जंडी हो चुकी है, और बट चुकी है, सुबह के बच गया है, ताकरीबन साड़े साथ, और पहली बार हम लोग निकल चुके है, अपनी समीट के लिए, और ट्रेक करने के लिए, जालजोज के लिएमालाब हे सकीन लेधर रही होता है, जो आएगी हो जाएगी हो उचिया गुफा, तो पहले जमाने में जो यहां एक राजा और एक मंत्री यह से ट्रेवल कहुंग कर जा रहा था था, जान्सकर से, तो दोनों उवड रपच एगी हो पूज़ लोगॉबन तो लुनों तो लेठर बैक पैक, जन के ब pontान से बैकेङए भी ढनता है. बात कि बैक अधन्स उर्ड शुरु कार जो分 अज़ अगाए, तो आंद अन्स जाँ गान ने हैब। तो मैं क्या करूँ उसने बहुत पुजा किया रात बार तो सुबा है ना उसको थोड़ा से जमा हुआ था चादर तो दोनों वहां से मुश्कित से उक्रोस हो जुगा था उसका जान बाच गया था तब से नाम है क्याल्जोस याए कि लेदर खाने वाला एव गुफा नाम किसी मте दोड़ा होुआ से उसका पर भी कर तोब तोगThere तोपाइस अला किपाई। इस अल्जरा मेर क exiting कोगन तो तोड़ गई और बिलुकुल निग्रेक वाटरफाल के पास तोड़ी है अब जो है आमें मुफ्त का यह पहार चाड़ना पड़ है कोई नहीं चलो एवी चलेंगे अब जो एवी चलो एवी चलोगना गला बिला बा में लूग को एवीज सब्सक्राइब है ये ये जे है है ये कर दोगेज़ ये कर दोगेज तोरो के शेमे खुड़ियो कर दोम आमें प्यादिर विन खुड़रण प्यूद्ट इसके शाया को बजाँ बजने वादा है अब ऱुषय justify विन को हम आदे टक बॉक कर रहे है और वाईसी हालत है कि याउ perfect एवि तोरी दिर के वाल उन्सlusive अब अब भूंजरे में से घमनिका दो तो डिस्ट्रिक्षन बट इतने खूबसूरत दिखती है ना कि क्या का है? उनमें से ही मैं एक जगे के उपर अभी खड़ा हूँ चोब दिखाता हूँ आपको हाई नाओ अड्सतल कि करो में आपको आगे जादर की बीटी जो है वो देख रहा हूँ सुन रहा हूँ सारी सुद्वू खो चुका हूँ भाई नहीं जादर की डूटी जो है वो इतनी मसधार थी क्या हूँ अब यहां से जो है वो घर जाने का मन नहीं कर रहा है क्योंकि यह नीरा उशांती यह पाने की किल किला है और इसके साथ-साथ हम कितनी बार गिरे दोस्तों की चहल पहल नो मोवाल लेटवर्क और नो एलेक्टरसीट यह जो अनुबव था ना क्या है इसी के लिए जो थोड़ा सा मायूस हूँ और थोड़ा सा दुखी भी लेकिन एक ना एक दिन यह वक्त भी गुजर जाएगा कुछ ना कुछ ना करेंगे अभी यहां से निकलेंगे पहले चर्चा विचारना करेंगे कि कौन कितनी बार गिरा इसने क्या गल्ती की कौन-कौन किस को छोड़कर भाग गया था कि सूप कैसा था ट्रैक की समिट किस-किस किसकी वज़े से जो है मेरी समिट रुप गई यह सारी जो वाभी चर्चा इसके साथ साथ जैसे वर नेटवर्क आएगा लोग जो हो अपने अपने सनी जनों को पाल करते रहेंगे वाई हमने डान करने वाई हमने डान करने अ और मेरा क्या मैं वापेस निकल पड़ूंगा एक दूसरे ट्रैक की और तब तक के लिए स्टे टून सच बोलू ना तो कहां पर ये सारे दिन गुजर गये वो पता ही नहीं चला हर रोज सुपह उठते थे हमारे स्टैंजिन भाई जो थे वो हमें मस्त गर्मा गरम सूप और ग्रिंटी ऐसे ही पिरोजते थे टैंट की जिप खोलते थे सीधे आपके हाथ में चाय भी थमा जात हम लोग तो जो इकटे सो रहे थे क्योंकि हमें मजे करने यह सब कुछ यादा आएगा यह जो संशाइन थी सुपह सुपह की पहली संशाइन सीधे चादर के उपर पढ़ती थी और रेफ्लैक्ट होके जो द्रश्य बनता था वो मैं बयानी कर पाऊंगा अरे हम जहां पर लट्रिम वाश्रूम वगरा जाते थे वो भी जगे इतने खूब सुरत होती थी कि क्या को वहां पर भी भाई बैठने को मन कर रहा था कैसे ही बैठे रहे पानी की आवाज सुनते रहे और जांसकार रिवर का लुफ्त उठाते रहे लेकिन सबसे मज़दार बात पता है क्या याद आएगी यह जो दोस्ती है ना वो जो हसी है ना वो और जो हमने ट्रैक किया साथ में हर एक पल को जिया जब तुफान आया तो उसके अंदर भी हम लोग मुस्कुर आए और जब स्नौफॉल हुआ था खैर उसको स्नौफॉल तो नहीं बोल सकते हैं जब बर्फ के ओले पड़े तभी भी हमने उसी के उतने ही मज़े कि वहां पर मैगी चादर ट्रैक के उपर बनाई क्या कुछ नहीं किया पूरे ट्रैक के उपर मानो यह ऐसी मैमरी है जो कभी मिटने वा जैसे मैं वापस से अभी घर आ गया हूँ तब मुझे लगता है कि यार वह लगी मज़े थे ना कोई टेंशन थी ना सुभे कोई काम के उपर जाने का स्ट्रेस था और सच बात बोलू तो मैं क्या काम कर रहा हूं ना वो भी मैं भूल गया था वो छे-साथ दिनों के लिए तो यह था मेरा चादय ट्रेक का एक्सपिरियंस अभी पता नहीं मैं वापस ऐसे कौंसे ट्रेक के उपर जाऊंगा लेकिन में तो जरूर करूंगा चलो घूमना तो हम बन नहीं करने वाले लेकिन चादे ट्रैक का experience अभी यहाँ पे होता है खतम और दूसरे ट्रैक की planning करने शुरू होती है अभी से चलो मिलते है अभी कुछ ना कुछ गुजरात के अंदर explore करेंगे अल्टिक मेटलई वो हमारी करम भुमी, धर्म भुमी और जनम भुमी है चलो लालालालाला...